ये टेस्ट करके बताना जानू कैसा बना प्लीज।
तो मेरा इंश्योरेंस तो है, ये सफ़ेद सफ़ेद क्या है इसमें?
अरे यार जानू पेड़े नहीं खाए क्या आपने? नाटक मत कर जानू प्लीज। गुड मॉर्निंग, जय माता दी दोस्तों। ये देखिए हमारा जो बेल का पेड़ है जिसमें प्यारे प्यारे येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं, ये इस तरीके से बढ़ रहा है कि ऊपर आके इसने दूसरे पेड़ का सहारा ले लिया है और उसके साथ अपने आप को लपेटे जा रहा है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, जहाँ चाह है वहाँ राह है, लेकिन ये इस पेड़ की राह नहीं है, तो हमें इसे हटाना पड़ेगा। चलिए अंदर चलते हैं। गीत चली गई है स्कूल और मालवीय जी नहा रहे हैं और उसके बाद हमें पूजा करनी है। तो मैं आज सोच रही थी कि गीत के लिए आटे के पेड़े बनाऊं। मैं ट्राई कर रही हूँ, मुझे नहीं पता ऐसे बनेंगे या नहीं बनेंगे। अप्रॉक्सीमेटली 2 कटोरी आटा लेके मैं घी में भून रही हूँ। घी भी मुझे ज़्यादा नहीं लेना है, आप सबको पता है गीत चॉकलेट नहीं खा पाती है, केक नहीं खा पाती, इस तरह की चीज़ें जो बच्चों को पसंद होती है वो कुछ भी नहीं खा पाती, इसलिए मुझे उसे वैरायटी की चीज़ें बनानी पड़ती है। तो इसलिए मैं ट्राई कर रही हूँ ये बनाने के लिए। अच्छे से आटा भूनने के बाद इसमें मैं डालूंगी मिल्क पाउडर, तो ताकि टेस्टी लगे गीत को। कभी कभार तो खा सकती है ना यार, ये दूध नहीं है उसकी डाइट में, दही नहीं है, ये सब चीज़ें एलर्जी के कारण बंद है। तो मैंने देखा है स्कूल में जब भी किसी का बर्थडे सेलिब्रेशन होता है तो उसे पहले ही अलग कर देते हैं गीत को, क्योंकि वो ज़िद करेगी चॉकलेट की। इसीलिए मैं गीत के लिए बना रही हूँ, उम्मीद है उसे पसंद आएगा। मिल्क पाउडर डाला है मैंने इसमें। इसके बाद घी ज़्यादा होगा तो इसमें आपको क्लियरली दिखेगा, पर घी भी मैं कम लेना चाहती हूँ इसलिए उतना आपको दिख नहीं रहा होगा। उसके बाद पिसी हुई शक्कर डाल रही हूँ मैं इसमें और गैस बंद करके थोड़ी देर और हम भूनेंगे, देखते हैं आउटपुट कैसा निकलता है। फ्रेंड्स मैंने थोड़ा सा निकाला है, बाकी रखा है मैंने, और मुझे लग रहा है थोड़ा और घी मिलाते तो थोड़ा शायद बनने में इजी होता, इसलिए मैं थोड़ा सा निकाल के ट्राई कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करके फिर हम पेड़ा बनाने के लिए ट्राई करेंगे। इस तरीके से ट्राई करते हैं कि पेड़े का या लड्डू का शेप बन जाए। नहीं बनेगा तो घी लगाएंगे, पर अभी घी की ज़रूरत मुझे लगी नहीं अभी। तो फ्रेंड्स यही होता है मेरे साथ, मैं बहुत अच्छी नहीं हूँ कुकिंग में। मैं बना रही थी पेड़े और बन गए हैं लड्डू। पर क्या हो गया, टेस्ट भी तो मैटर करता है ना। तो हम पूजा करके मालवीय जी से पूछते हैं ये कैसे बने हैं।
बाबा परीक्षा
बेटा मन में भी पढ़ सकते पेपर।
क्या हुआ आज?
ये टेस्ट करके बताना जानू कैसा बना प्लीज।
तो मेरा इंश्योरेंस तो है, ये सफ़ेद सफ़ेद क्या है इसमें?
अरे यार जानू पेड़े नहीं खाए क्या आपने?
तो आज इंश्योरेंस पॉलिसी पूछ ले कि कोई मतलब ड्यू डेट तो नहीं बची गई। ओम नमः शिवाय।
नाटक मत कर जानू प्लीज। कैसे हैं?
अच्छा है।
सही बोलना, मैं ऑफिस भेजूंगी।
हाँ वो भी भेज दो, अच्छा है। नहीं, झूठ बोल रहा है। अच्छे पेड़े जैसा पेड़ा है, ऐसे पेड़े होते हैं, बढ़िया।
मेरे को भी टेस्ट करा।
पूरे खाओगे? ना बढ़िया।
अच्छे हैं फ्रेंड्स, आटे के लड्डू जैसे लग रहे हैं। बस अगर आप मिल्क पाउडर या मावा वगैरह डालते तो शायद अच्छा, वो एक्सपेरिमेंट था। चलो अच्छे तो लग रहे हैं, टेस्टी है सच में।
<laughs> पागल हो रहा ये, पागल है कि मैं बोल रहा हूँ अच्छे लग रहा, तू क्या नहीं गंदे लग रहा, मैं तो अच्छे ही बोल रहा हूँ।
दिखा मुझे और।
ये क्या तरीका है कैमरे का? तो दोस्तों चलो ऑफिस चलते हैं। आज कचरे वाला नहीं आया है तो कचरा यहीं बाहर पड़ा है, आज आए नहीं, ऐसे एक दिन छोड़ के आते हैं। हो सकता है लेट आया, अभी तक तो कोई सुधबुधाहट नहीं है। बाय, मिलते हैं।
माता ध्यान से।
सीढ़ी चलते हैं, कम से कम चढ़ नहीं सकते उतर तो सकते हैं।
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Friends अभी शाम के हो रहे हैं 4 और मैं गीत को बस दलिए ओट्स खिला रही थी। एक्चुअली उसे भूख लग रही थी। तो अभी मालवीय जी का फ़ोन आया तो पता चला मेरा एक स्टूडेंट था जिसे मैंने प्राइवेट ट्यूशन दी थी 10th class में, उसके दादाजी एक्सपायर हो गए हैं। क्या हुआ बेटा? नहीं रानी, क्या हुआ? तो आज उनका उठावना है 5 बजे, तो मुझे जाना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं गीत को हमारे ही Society में है पल्लवी जी, वो ट्यूशन्स लेती हैं छोटे बच्चों के, तो मैं बैग लेकर मैंने उनसे पूछा था, कभी कभी मैं गीत को छोड़ देती हूँ वीक में एक बार दो बार, तो वो बच्चों के साथ थोड़ा इंटरेक्ट कर लेती है, पढ़ाई के लिए नहीं, वो अपना टाइम पास हो जाए उसका, इसलिए मैं बुक्स वगैरह भेज रही हूँ। और मैं ऑटो करके फिर मालवीय जी के साथ जाती हूँ क्योंकि मेरा मन नहीं मानेगा। मैंने ओला से ऑटो बुक किया था लेकिन ड्राइवर का कोई रिस्पांस नहीं आ रहा है। उन्होंने कैंसिल करने का बोला तो नहीं है, पर 10 मिनट हो गए हैं तो मैं खुद से कैंसिल कर रही हूँ। और यहाँ पे ऑलरेडी ऑटोज़ खड़े हैं तो मुझे ज़रूरत नहीं थी ओला से करने के लिए, मैं इसी यहाँ जो ऑटो खड़े हैं इसी से जाना चाहिए मुझे। और अच्छा भी है, और ओला से मुझे 88 रुपीज़ लग रहे थे और इस ऑटो से सिर्फ 70 रुपीज़।
है ना, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग वहाँ से आ गए हैं। मैं नहा ली हूँ एंड खाना भी बना लिया है। और वो सब तो खैर वहाँ कोई वीडियो का काम नहीं था, बट आप लोगों को लग रहा होगा इतना क्यों बता रहे हैं, उनकी एज थी, जाना है। मालवीय जी भी प्रैक्टिकल है, लेकिन क्या है, मुझे ये लगता है कि दुनिया में वैसे ही अच्छे लोगों की कमी है और हमारे लिए वो अच्छे थे। एक हमारी लिस्ट में जो अच्छे लोग थे उनमें उनका नाम था और हमारे उन्हीं लिस्ट में से एक नाम कम हो गया, अब वो अंकल नहीं रहे, तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है। तो चलिए गीत को खाना खिलाना है एंड डिनर वगैरह करना है।
हाँ, तो मैं ये बताना चाह रहा था कि तूने पता नहीं बताया कि नहीं, मैं और लोगों से बताना चाह रहा हूँ कि मुझे थोड़ा दिख रहा हूँ कि नहीं दिख रहा हूँ कि जब हम indore में न्यू थे, ऑलमोस्ट एक साल ही हुआ था, और हमारे कोई पहचान का तो है नहीं ना कास्ट का है, तो किस्मत से वो हमारे कास्ट के निकले, बताना कि नहीं, कास्ट के निकले, और उन्होंने रचना को, मतलब मुझे लगता है कि कोई बेटी से कम तो नहीं रखा। रचना जब प्रेग्नेंट थी तो जाती थी, तो
हाँ, मैं प्रेग्नेंट थी, उनके पोते को हर्ष को मैं ट्यूशन देती थी, प्राइवेट ट्यूशन, तो मैं घर जाके देती थी। तो मैं सर्दियों के जब दिन थे जनवरी फरवरी में एंटर होती थी, बैठती थी और अंकल पानी ला देते थे और नीचे जो पैर कारपेट जैसा होता है वो मेरे पैरों के नीचे ला के रखते थे। मैं अंकल को इतना मना करती थी। और आज पहली बार हुआ है, आज तक ऐसा नहीं हुआ कि मैं उनके घर गई हूँ और मुझे अंकल ने मतलब सामने कुछ अच्छी चीज़ खाने को ना ला के दी हो या कुछ ना दिया हो।
पहली बार हुआ कुछ भी हो, कहीं से भी हो,
मतलब अंकल को पता चल गया था कि मैं उस पढ़ाने आने से पहले नारियल पानी पी के आती हूँ प्रेगनेंसी में, तो वो मेरे लिए ला के रखते थे। Can you imagine?
मतलब कि मैं indore में इतना क्लोज किसी नहीं था, और जैसे आज सुबह पता चला तो ऐसा लगा कि एक पिता थे indore में, तो एक पिता तुल्य थे। कभी भी बोलते थे कि कभी भी किसी प्रकार की ज़रूरत हो, पैसों से रिलेटेड या emotional, हमें लगता था कोई है, जरूरत तो नहीं पड़ी, मात्रा नहीं, जरूरत नहीं पड़ने दी, मगर है। घर भी देखने आए वो, चलते नहीं बनता था फिर भी हाँ घर देखने आए,
हाँ, आए थे वो यहाँ जब हमने घर लिया था, गीत हुई थी, गीत के लिए ड्रेस लाए थे। और ऐसा नहीं कि मैं पैसे नहीं लेती, मैं उसको प्राइवेट ट्यूशन देती थी तो मैं अपनी अमाउंट तो मैं चार्ज करती थी, फीस तो मैं लेती थी उसके।
मगर उससे डबल देते थे।
अब मतलब मेरे बर्थडे पे दे दिया, गीत हुई तो गीत दे दिया।
<laughs> और
और मुझे इतने अच्छे से रखते थे। गुलाब जामुन बनाए तो मैडम के लिए अलग नहीं गया, गराड़ू तले गए तो मैडम के लिए, मतलब मेरे
हाँ गराड़ू गराड़ू। और मुझे दामाद की तरह रखा जाता था। मैं अगर मैं गया हूँ रचना को लेने तो मैं खाली हाथ नहीं आता था। मुझे 200 500 हम मना करते थे तो क्या होता था कि जैसे फीमेल जो घर की होती हैं, हो सकता है गुस्सा करें, तो पीछे से अंदर से आके बैठी नहीं क्या, तो वो जो अपनापन था ना, और हमने यार वो बहुत ही, इसलिए ऐसा हम आपको बता रहे हैं कि
अंकल बाहर आके देते थे। और घर लेने से पहले हम रेंट पे रहते थे। अंकल ने कहा, अंकल कह रहे थे कि मेरा दूसरा घर है अभी खाली हुआ है, यहाँ तुम लोग आ जाओ, मैं रेंट नहीं लूंगा। मैंने कहा नहीं अंकल अब तो अपने ही घर में जाएंगे।
हाँ
अच्छा नहीं लगा अंकल, अब जाना तो है बस। ये आज भी उन्होंने, वो गए, उन्होंने किसी को परेशान नहीं किया, एक रात भी शायद अच्छे से हॉस्पिटल में नहीं रुके, तीनों हार्ट अटैक एक साथ आ गए और चले गए। लेकिन उन्होंने सिर्फ दिया ही है जिंदगी भर, चाहे अपने बच्चे हों पोते हों, सिर्फ दिया है।
नहीं उनके, हाँ, उनको भी बहुत अच्छे संस्कार दिए हैं। आज वो उनको पता चला कि मैडम आई हैं, क्योंकि जो उनके बच्चे बाहर रहते थे रायपुर, उनको नहीं पहचाने, जब बाद में पता चला तो उन्होंने इतने अच्छे से सबको छोड़ के रिश्तेदारों को मिलने आए हैं रचना से, मुझसे। तो उनके संस्कार भी बहुत अच्छे थे, उनके पोतों में भी है, उनके बच्चों में भी है। तो भगवान ऐसे,
अंकल ने सबको मेरे बारे में बता रखा था। अंकल खुद रिटायर्ड गवर्नमेंट टीचर थे, तो वो टीचर की वैल्यू जानते थे, उनकी मतलब पारखी नज़र थी, वो समझ गए थे। यही कहते थे मैम मैं हर किसी को ऐसे नहीं, मुझे पता है कि आप कितना अच्छा पढ़ाते हो, जो भी है।
तो भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और अपने स्वर्ग मतलब कि अपने श्री चरणों में स्थान दे प्लीज़। हम तो पढ़ाए थे, टीचर ही थे, पेमेंट देते थे चले जाओ, मगर नहीं, अभी भी उनका फ़ोन आया था 30 जून को, बुला रहे थे और उनने सलाह क्या ले रहे थे कि हमारा लड़का जो उनका पोता जिसको रचना ने पढ़ाया था वो भी करने लगा था एक्रोपोलिस कॉलेज से, तो देखो तो कहीं बिगड़ तो नहीं रहा, कहीं उसको जरूरत तो नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप उनकी उम्र से आप उनसे पूछ सकते हो, मिलके पूछ सकते हो।
हाँ बुला रहे थे वो घर।
हम दादा दादी हो गए, एज गैप आ गई, उनकी सोच देखो, उनकी एज गैप आ गई तो हमको नहीं बताता होगा। तो मैडम आप उनसे आधा एक घंटे आ जाओ, एक दिन मिल लो, तो उसको कोई परेशानी तो नहीं आ रही, क्योंकि फर्स्ट ईयर में आए थे वो, तो उसको परेशानी तो नहीं आ रही, उसको आप पूछो एज गैप या उसकी रैगिंग तो नहीं हो रही है कुछ भी। तो वो हमको मेस्मराइजिंग चीज़ थी वो हमारे लिए कि सोचो कितना सोचते हैं, हर पीढ़ी के लिए उन्होंने सोचा। तो इसलिए सैल्यूट है अंकल, आप जहाँ भी हो प्लीज़ हमें आशीर्वाद बनाए रखना। दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं रखते हैं, इसके अलावा तो नहीं।
बाय, कल से नई शुरुआत करते हैं अच्छे मूड से। भगवान सबको खुश रखे, छोटी सी जिंदगी है, हंसते मुस्कुराते रहो यार।